Hello friends, welcome to Puja classes. तो चलिए आज 11 APRIL से बनने वाले current affairs के कुछ क्वेश्चन को पढ़ेंगे। पहला क्वेश्चन है हमारा आज का, चुनाव संबंधी जानकारी के लिए बूथ राब्ता वेबसाइट कहाँ लॉन्च की गई है? ऑप्शंस हैं आपके हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश या राजस्थान। सही आंसर है ऑप्शन बी पंजाब। चुनाव संबंधी जानकारी के लिए बूथ राब्ता पंजाब राज्य में लॉन्च किया गया है। यह जो है पंजाब के मालेरकोटला जिले में इसकी शुरुआत की गई है, पंजाब के मालेरकोटला में। इसका उद्देश्य है कि यह चुनाव संबंधी जानकारी प्रदान करेगा। चुनाव के लिए किया गया तो चुनाव संबंधी जानकारी प्रदान करेगा और उसके साथ साथ मतदान केंद्र को रेटिंग भी दे सकते हैं। इसके अलावा इससे इसके अतिरिक्त मौसम, गर्मी के मौसम पर ध्यान दिया जाएगा कि कहाँ पर किस मतदान केंद्र पर गर्मी ज़्यादा है, उससे इसके लिए एम्बुलेंस और सरकारी सुविधा की जानकारी की व्यवस्था भी इसमें शामिल है। कहाँ है यह? मालेरकोटला, पंजाब के मालेरकोटला में इसकी शुरुआत की गई है। इससे जो है पहली बार युवा वेबसाइट के मीडिया से प्रमाणित डाउनलोड भी कर सकते हैं। जो पहली बार वोट देगा उसका जो प्रमाण पत्र रहेगा वो भी डाउनलोड कर सकते हैं और मतदान केंद्र को रेटिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो है आपका, किस राज्य सरकार ने हिमालय में जी एल ओ एफ जोखिमों का आकलन किया है? ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश, गुजरात, मेघालय या उत्तराखंड। सही आंसर है ऑप्शन डी उत्तराखंड। उत्तराखंड राज्य सरकार ने हिमालय में जी एल ओ एफ जोखिमों का आकलन किया है। क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर है ऑप्शन डी उत्तराखंड। उत्तराखंड राज्य सरकार के द्वारा यह शुरू किया गया है G L O F. Extended line of sight E L O S पद्धति उत्तराखंड में दूर स्टेशनों पर संकेत प्रसारित, यानी दूर दराज जो स्टेशन जो है उस पर जो संकेत प्रसारित सूचना प्रसारित किया जाएगा उसका जो है एक्सटेंडेड लाइन ऑफ साइट के द्वारा पहले से ही सिग्नल दे दिया जाएगा। उत्तराखंड में जी एल ओ एफ की घटनाएं जी एल ओ एफ की घटनाएं उत्तराखंड में होती रहती, जिसमें केदारनाथ घाटी में जो 2013 में घटना हुई थी और हाल ही में चमोली की जो घटना हुई थी वह शामिल है उत्तराखंड में जी एल ओ एफ में शामिल है। कौन? केदारनाथ घाटी 2013 में जो घटना हुई थी और हाल ही में चमोली की जो घटना हुई थी वो शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन है आपका, कौन सोलहवें वित्त आयोग के पूर्णकालिक सदस्य बने हैं? ऑप्शन है निरंजन राजाध्यक्ष, मनोज पांडा, संजय वर्मा, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर ऑप्शन बी मनोज पांडा। हाल ही में सोलहवें वित्त आयोग के पूर्णकालिक सदस्य मनोज पांडा बने हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री का right answer option B Manoj Panda.
इसके अलावा चार और सदस्य बने हैं, अजय नारायण झा, एनी जॉर्ज मैथ्यू और अंशकालिक सदस्य के रूप में सौम्या कांति घोष को लिया गया है। कौन कौन है? अजय नारायण झा, एनी जॉर्ज मैथ्यू, अंशकालिक सदस्य सौम्या कांति घोष। मनोज पांडा निरंजन राजाध्यक्ष का स्थान लेंगे। मनोज पांडा जो है निरंजन राजाध्यक्ष जी का स्थान लेंगे, जो पहले ये अभी इस्तीफा दे चुके हैं, जो पहले सदस्य थे। सोलहवें वित्त आयोग का गठन जो है इकतीस दिसंबर 2023 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा किया गया था, संविधान अनुच्छेद 280 के तहत। इकतीस दिसंबर 2023 को सोलहवें वित्त आयोग का गठन किया गया था राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा अनुच्छेद 280 के तहत। वित्त आयोग में एक अध्यक्ष और चार अन्य सदस्य शामिल होते हैं। राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद ने उन्नीस सौ इक्यावन में प्रथम वित्त आयोग की नियुक्ति की थी। प्रथम वित्त आयोग की नियुक्ति कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में। किसके द्वारा? राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद के द्वारा। और पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष के सी नियोगी थे। पहले वित्त आयोग के, ये सब याद रखिएगा क्वेश्चन कि इसकी नियुक्ति कब हुई थी पहली बार? उन्नीस सौ इक्यावन में। किसके द्वारा? राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद के द्वारा। और इस वित्त आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? के सी नियोगी। और अभी कौन बन गए हैं? मनोज पांडा, जो किसकी जगह लेंगे? निरंजन राजाध्यक्ष की जगह लेंगे। और सोलहवें वित्त आयोग का गठन कब किया गया था? इकतीस दिसंबर 2023 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार है, कौन से देश ने जिग नामक एक नई स्वर्ण समर्थित मुद्रा शुरू की है? ऑप्शन है चीन, इंग्लैंड, जिम्बाब्वे या मिस्र। सही आंसर है ऑप्शन सी जिम्बाब्वे। जिम्बाब्वे ने जिग नामक एक नई स्वर्ण समर्थित मुद्रा शुरू की है। क्वेश्चन नंबर चार का सही आंसर है option C Zimbabwe. Zig Zimbabwe याद रखिएगा। अप्रैल 2024 में जिम्बाब्वे ने जिग नामक एक स्वर्ण समर्थित मुद्रा जारी की है। इसके नाम जिग का अर्थ जिम्बाब्वे गोल्ड है। जो जहां वहां की जो पहले से जिम्बाब्वे डॉलर थी उसको अब जिग रखा जाएगा। मुद्रा जो वहाँ की थी करेंसी जिम्बाब्वे डॉलर थी, अब से जिग रखा जाएगा। जिम्बाब्वे की राजधानी कहाँ है? हरारे। मुद्रा हो गया जिम्बाब्वे डॉलर पहले थी, अब से जिग हो गया। राष्ट्रपति वहाँ के हैं एमरसन मान मनानगागवा। कौन है राष्ट्रपति? Emmerson Mnangagwa. Next question, question number पाँच है, भारतीय सेना को किस देश से Igla S man portable air defence system मिला है? ऑप्शन है रूस, सिंगापुर, भूटान या भारत। सही आंसर है ऑप्शन ए रूस। भारतीय सेना को रूस से Igla S man portable air defence system मिला है। क्वेश्चन नंबर पाँच का सही आंसर है ऑप्शन ए रूस। कहाँ से मिला है इसे? रूस से है। पहले यह पहला बैच मिला है। पहले बैच में चौबीस इग्ला एस आपूर्ति की गई है, जिसमें एक सौ मिसाइल शामिल है। ये पहला बैच है। पहला बैच में चौबीस इग्ला एस शामिल, इसमें एक सौ मिसाइल है। इग्ला है ये हाथ से चलने वाला डिफेंस सिस्टम है जिसे किसी व्यक्ति या चालक दल ऑपरेट कर सकता है। यानी इग्ला एस जो है वो डिफेंस सिस्टम है जो हाथ से चलाया जा सकता है और किसी व्यक्ति के द्वारा उसे ऑपरेट कंट्रोल कर किया जा सकता है। इग्ला एस प्रणाली में nine M three four two missile है, nine P five two two launching mechanism है, nine V eight six six two mobile test station और nine F seven one nine two test set शामिल है। याद रखिएगा क्या क्या है, nine M three four two missile है, nine P five double two launching mechanism है, nine V eight double six two mobile test station और nine nine F seven one nine two test set है। यह क्या है, यह हाथ से चलने वाला है जिसको कोई भी व्यक्ति, कोई भी चालक, पायलट उसको ऑपरेट कर सकता है, कंट्रोल कर सकता है। किसके द्वारा यह भारतीय सेना को दिया गया है? रूस के द्वारा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः है आपका, किस शहर में साइंस पार्क का निर्माण किया जाएगा? ऑप्शंस हैं आपके लखनऊ, अहमदाबाद, केरल या नई दिल्ली। सही आंसर है ऑप्शन डी नई दिल्ली। नई दिल्ली में साइंस पार्क का निर्माण किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः का राइट आंसर है ऑप्शन डी नई दिल्ली। यह क्यों किया जाएगा? यह बच्चों की रचनात्मकता और ज्ञान को बढ़ाने के लिए दिल्ली में साइंस पार्क बनने वाले हैं। यह Tughlaq crescent road NDMC के साइंस और ह्यूमैनिटीज सेंटर कहाँ है? तुगलक क्रिसेंट रोड है एनडीएमसी साइंस और ह्यूमैनिटीज के सेंटर जो छत्तीस सौ बयालीस वर्ग मीटर की हरित क्षेत्र में फैला है, वहीं पर साइंस पार्क बनने वाला है बच्चों के ज्ञान को बढ़ाने के लिए। क्वेश्चन नंबर सात है, मोंटे कार्लो मास्टर्स में मुख्य ड्रॉ मैच जीतने वाले पहले भारतीय कौन खिलाड़ी बने? ऑप्शंस है Daniil Sergey Medvedev, Sumit Nagal, Roger Federer या इनमें से कोई नहीं। सही आंसर है ऑप्शन बी सुमित नागल बने हैं। मोंटे कार्लो मास्टर्स में मुख्य ड्रॉ मैच जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी सुमित नागल बने हैं। क्वेश्चन नंबर सात का सही आंसर है ऑप्शन बी सुमित नागल। कौन है? सुमित नागल। इनसे पहले जो है सुमित नागल से पहले उन्नीस सौ बिरासी में रमेश कृष्णन ने सिंगल्स इवेंट के मुख्य ड्रॉ में अपनी जगह बनाई थी। इससे पहले कौन थे? सुमित नागल से पहले रमेश कृष्णन उन्नीस सौ बेरासी में जिन्होंने बनाई थी। यह फ्रांस के रोक्रेब्रून कैप मॉर्टिन में आयोजित किया जाता है। कहाँ कैसा है? यह फ्रांस में रोक्रेब्रून कैप मॉर्टिन में आयोजित किया जाता है और पहले राउंड में दुनिया के अड़तीसवें नंबर के खिलाड़ी बन गए हैं। कौन? सुमित नागल। मोंटे एर्नाल्डी को हराया। किसे हराया? मोंट माटेओ एर्नाल्डी को हराकर वो अड़तीसवें नंबर के खिलाड़ी पहले राउंड में बन चुके हैं। और नागर जो नागल जो है टॉप फिफ्टी में अपनी जगह तीसरी जीत दर्ज की है। टॉप फिफ्टी में उन्होंने तीसरी दर्ज जीत दर्ज की है नागल। अगले राउंड में नागल का सामना किससे होगा? उनका जो रनर अप डेनमार्क का है होलगर रूने से होगा। एटीपी रैंकिंग में शीर्ष एक सौ में जगह बनाई है इन्होंने।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ है, कौन सा देश रूस से सबसे अधिक क्रूड ऑयल आयात करने वाला देश है? ऑप्शंस हैं आपके भारत, सऊदी अरब, चीन या अमेरिका। सही आंसर है ऑप्शन ए भारत। भारत देश जो है रूस से सबसे अधिक क्रूड ऑयल करने वाला देश बन गया है भारत। क्वेश्चन नंबर आठ का सही आंसर है ऑप्शन ए भारत। भारत जो है लगातार रूस से बड़ी यात्रा में क्रूड ऑयल का इंपोर्ट कर रहा है। इराक, सऊदी अरब भारत सबसे बड़ा सप्लाई, इराक और सऊदी अरब भारत के सबसे बड़े सप्लायर है। कहाँ कहाँ सप्लायर हो रहा है? इराक और सऊदी अरब है। भारत, चीन और अमेरिका के, भारत जो है चीन और अमेरिका के बाद दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा कच्चे तेल का आयातक बन गया है। भारत जो है चीन और पहला कौन है? चीन, दूसरा अमेरिका और तीसरा भारत स्थान बन ले लिया है जो कच्चे तेल का आयातक है। क्वेश्चन नंबर नौ है, किस देश की सेना माउंट एवरेस्ट से कचरा इकट्ठा करने के लिए अभियान चलाएगी? ऑप्शन है ब्रिटेन, नेपाल, जापान या कनाडा। सही आंसर है ऑप्शन बी नेपाल। नेपाल देश की जो सेना है वो माउंट एवरेस्ट से कचरा इकट्ठा करने के लिए अभियान चलाएगी, जहां से कचरा जो भी माउंट एवरेस्ट पर है उसे इकट्ठा करके हटाया जाएगा। किस देश की सेना है? नेपाल। क्वेश्चन नंबर नौ का सही आंसर है option B Nepal. Question number दस और लास्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय मूल की न्यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर अश्विनी केशवन को किस देश के विश्व स्तरीय शोध दल में शामिल किया गया है? ऑप्शंस रहे ब्रिटेन, पाकिस्तान, बांग्लादेश या न्यूजीलैंड। सही आंसर है ब्रिटेन। क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर है ए ऑप्शन ब्रिटेन। भारतीय मूल की न्यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर अश्विनी केशवन को ब्रिटेन देश के विश्व स्तरीय शोध दल में शामिल किया गया है। क्वेश्चन नंबर दस का ऑप्शन ए सही आंसर है ब्रिटेन। इस दल को जो है रक्त की जांच के माध्यम से डायमेंशिया रोग का पता और लगाने का काम निर्धारित किया गया है। क्या किया गया इस दल को जो निर्धारित किया गया है? क्या डायमेंशिया रोग जो होता है उसे निर्धारित रोग का पता लगाने के लिए निर्धारित किया गया। डायमेंशिया एक सिंड्रोम है, इसके कारण होने वाली कुल इससे ज़्यादातर जो है कुल में से टोटल में से सिक्सटी फाइव परसेंट महिलाएं शामिल है जिन्हें यह डायमेंशिया रोग हो जा रहा है। यह डायमेंशिया सीरिया चोट, स्ट्रोक, ब्रेन ट्यूमर, अस्थिर संक्रमण के कारण होता है। डायमेंशिया मस्तिष्क का एक बीमारी है जिससे यादाश्त चला जाता है आदमी का, वही डायमेंशिया रोग हुआ। तो दोस्तों आज हम लोगों ने current affairs से रिलेटेड दस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को पढ़ा। इसी तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और gk के क्वेश्चन को जानने के लिए PUJA CLASSES के साथ जुड़े रहिए और चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। कल फिर मिलते हैं कुछ इंपॉर्टेंट current AFFAIRS के क्वेश्चन के साथ।